सो गाइस, आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि आप लोग एसबीआई क्रेडिट कार्ड का पिन कैसे जनरेट करेंगे। ऑनलाइन घर बैठे आप लोगों को बैंक में या फिर एटीएम में जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैं आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ, तो डिटेल से इस वीडियो को पूरा देखिएगा, जिससे चीज़ें आप लोग को अच्छे से समझ में आए और आप लोग भी अपना पिन जनरेशन कर पाएँ। तो देखिए, जैसे ही आप लोग क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई किए होंगे तो आप लोग को यहाँ पर एक ईमेल आया होगा, जहाँ पर आप लोग को पिन जनरेशन करने के लिए एक अटैचमेंट के लिए पासवर्ड आप लोग को बताया गया होगा, जिसमें आप लोग का कार्ड का last four digit and last mobile number का फोर डिजिट एंड आप लोग को डेट ऑफ बर्थ, ये इस पैटर्न में आप लोग को पासवर्ड डाल करके आप लोग को अपना पिन जनरेट करना है। लेकिन यहाँ पर मैं ऑनलाइन और एसबीआई कार्ड के थ्रू आप लोगों को यहाँ पर जनरेट करके दिखाने वाला हूँ। तो simply Google Play Store open कर लीजिएगा और यहाँ पर आप लोग को एसबीआई कार्ड एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद ओपन करेंगे। मैं यहाँ पर ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा हूँ, ठीक है। तो मैं सिंपली यहाँ पर ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पर आप लोग को साइन अप करना है। साइन अप करने के लिए ऊपर में आप लोग को साइन अप का जो ऑप्शन दिख रहा है, new user, first time user sign up, तो इस पर आप लोग को सिंपली क्लिक करना है। तो जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोग के सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आ जाएगा, ठीक है। और जहां से आप लोग को देख सकते हैं कि इस तरीके का यहां पर साइन अप पर क्लिक करना होगा। इसके बाद जो भी आपके पास क्रेडिट कार्ड होगा, क्रेडिट कार्ड का यहाँ पर नंबर फिल करना है, सीवीवी फिल करना है, इसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ फिल करना है। तो चलिए मैं सारा चीज़ फिल कर लिया। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो एक ओटीपी आएगा आपके मोबाइल नंबर पर, जो नंबर आप लोग के बैंक अकाउंट में लिंक होगा, तो उस नंबर को यहाँ पर ओटीपी को फिल करना है। तो चलिए मैं भी थोड़ा सा ओटीपी आने में समय लग सकता है, तो आप लोग को थोड़ा सा वेट करना है, बिल्कुल भी पेज को रिफ़्रेश या फिर बैक नहीं करना है। तो मेरा यहाँ पर ओटीपी जो है थोड़ा सा आने में लेट हो सकता है, क्योंकि देखिए एयरटेल का सिम है और एयरटेल का मेरे यहाँ इंटरनेट थोड़ा स्लो चलता है। तो ओटीपी यहाँ पर आ चुका है, तो ओटीपी को फिल करेंगे। देखिए बहुत ही आसान है, आप लोग घर बैठे क्रेडिट कार्ड का पिन बना सकते हैं। इसके बाद आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्रिएट लॉगिन डिटेल्स कहा जाएगा। यहाँ से आप लोग अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड चूज़ करेंगे, जिसे आप लोग इस एप्लीकेशन को लॉगिन करते समय यूज कर पाएंगे, ठीक है। तो इसके बाद चलिए मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। इसके बाद साइन अप पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है take to me login, take me to login, ठीक है। कॉन्ग्रेचुलेशंस का मैसेज भी आ गया। इस पर क्लिक करेंगे। अभी जो हम लोगों ने यूजर आईडी और पासवर्ड बनाया है उस यूजर आईडी को यहाँ पर फिल करेंगे। तो आप पासवर्ड को भी फिल कर लीजिएगा। इसके बाद जैसे ही पासवर्ड को फिल करने के बाद यहाँ पर अलाउ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर सिम सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। जो सिम आप लोगों के बैंक में लिंक है, ठीक है, उस सिम को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, अलाउ पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप लोग का मोबाइल यहाँ पर वेरिफिकेशन होगा। बोले तो आपके जो यह एसबीआई कार्ड एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन से आपका जो भी डिवाइस होगा वो डिवाइस यहाँ पर कनेक्ट होगा। कनेक्ट होने के बाद जैसे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पर वेरीफाई कर लेंगे। इसके बाद आप लोग को यहाँ पर एम पिन देना होगा। एम पिन यह वो एम पिन है जिससे कि एसबीआई कार्ड एप्लीकेशन को ओपन करते समय यह एम पिन आप लोग को देना होगा। तो एम पिन देने के बाद चलिए अब आप लोग के सामने देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड देखने के लिए मिलेगा। इसके बाद ओके पर क्लिक करके कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। ठीक है, जैसे कंटिन्यू पर आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग के सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड दिखेगा, जहां पर टर्म्स एंड कंडीशन को इस कंसेंट पर क्लिक करके एक्सेप्ट करना है। जैसे आप एक्सेप्ट करेंगे तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं लिखा हुआ गेट स्टार्टेड, तो गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप लोग को यहाँ पर देखिए जो credit card का मेन पिन होता है फोर डिजिट का, उस पिन को यहाँ पर फिल करना है। देखिए credit card का फिल जो नंबर है वो पिन है वो एक यूनिक होना चाहिए, बोले तो दो दो तीन तीन चार चार ऐसे नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर चलिए मैं यहाँ पर credit card का जो भी मैं अपना पिन है, पिन को मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। आप लोग भी पिन सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो अगेन यहाँ पर आप देख सकते हैं ओके पर क्लिक करेंगे। ठीक है, एक ओटीपी भी आ चुका है यहाँ पर। तो चलिए सिंपली इस पर क्लिक करेंगे सेट पिन पर। जैसे सेट पिन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पिन जनरेटेड लिखा हुआ है। Your SBI credit card PIN has been successfully generated, do you want to reset your PIN again, then reset PIN पर क्लिक करना होगा। लेकिन मुझे अब यहाँ पर रीसेट करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी डोमेस्टिक ट्रांजेक्शन हैं इनमें से आप इनेबल कर सकते हैं, जिसे आप लोग इनेबल करना चाहें। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कॉन्टैक्टलेस ट्रांजैक्शन के लिए मैं यहाँ पर इनेबल कर दे रहा हूँ, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए भी इनेबल कर दे रहा हूँ। इसके बाद कंटिन्यू विद ओटीपी पर क्लिक करेंगे, कंफर्म विद ओटीपी पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप लोगों के मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा दोबारा से, जो आप लोगों के बैंक अकाउंट में लिंक होगा। उस ओटीपी को फिल से यहाँ से फिल करना है। देखिए यह जो ओटीपी है फाइनल ओटीपी है, यह आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और रजिस्टर्ड ईमेल आईडी दोनों पर आएगा। तो चलिए यहाँ पर ओटीपी आ चुका है, तो ओटीपी को मैं यहाँ पर फिल कर दे रहा हूँ। और देखिए बहुत ही आसान है, कोई बड़ी बात नहीं है। सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आई एक्नॉलेज पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ देख सकते हैं कि सब कुछ यहाँ पर काम कंप्लीट हो चुका है। अब आप लोगों ने सीख लिया कि कैसे credit card का एम पिन बना सकते हैं।